हमने अभी तक प्रोटेक्टेड एरियाज देखे, अब हमारे पास पढ़ना है Costal Regulation Zones। India का coast, which state has the highest coast in India, coast line in India? Gujarat. ठीक, रईस नहीं देखी है क्या? रईस में वो बोलता है वहाँ पे, रईस मूवी उसमें बोलता है that Gujarat has the highest coast line. अब कोस्ट लाइन को भी बचाना है हमें, क्योंकि वहाँ वो भी इंपॉर्टेंट है। तो उसके बचाने के लिए, वहाँ पे एरिया एंड बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए we started Costal Regulation Zones। ठीक, और उसके तहत हमने जो कोस्ट है उनके एरियाज को चार हिस्सों में डिवाइड किया, कोस्टल एरिया जोन 1, 2, 3, 4। ठीक, और उसके तहत अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग एक्टिविटीज, अलग-अलग चीज़ें हमने परमिट की और अलग-अलग चीज़ें प्रोहिबिट की। ठीक, सबसे पहला जोन होता है Costal Regulation Zone 1। ये एरिया होता है between high tide and low tide. मतलब अगर ये बीच है, एक टाइड की मैक्सिमम हाइट यहाँ पे है और मिनिमम हाइट यहाँ पे है, तो ये जो बीच में एरिया है ना, this is the area between high tide and low tide. ठीक, क्योंकि टाइड्स आप देख रहे हो वो वेरी करती है, कभी वो आगे जाती है कभी वो पीछे ही रहती है। ठीक, जो उन दोनों चीज़ों के बीच में जो एरिया है, ठीक है, the area between the high tide and the low tide, that is Costal Regulation Zone 1। ठीक, और इस एरिया में कोई नई कंस्ट्रक्शन अलाउड नहीं है, कुछ भी अलाउड नहीं है इस एरिया में, एक्सेप्ट अगर गवर्नमेंट को कोई स्पेसिफिक प्रोजेक्ट बनाना हो, फॉर एग्जांपल एटॉमिक प्लांट। ठीक, अगर कोई हमें न्यूक्लियर प्लांट, पावर प्लांट बनाना है, वो हम वहां पे बना सकते हैं, बाकी कोई कंस्ट्रक्शन वहां पे अलाउड नहीं है। ठीक, the zone between high tide and low tide, got it? High tide और लो टाइड, हाई टाइड यानी मैक्सिमम हाइट, लो टाइड यानी मिनिमम हाइट, और उसके बीच में जो एरिया है that is called as that Costal Regulation Zone 1। कोई एक्टिविटीज वहां अलाउड नहीं है, कुछ नहीं कर सकते वहां पे एक्सेप्ट फ्यू जो गवर्नमेंट के लिए है। ठीक है, जैसे atomic power plant. That's why you will see that कि हमारे जो मैक्सिमम पावर प्लांट्स है वो साउथ में है, कुंदकुलम, तारापुर। ठीक, इससे डिफ्लेक्ट नहीं हो जाएगा, इससे प्रोटेक्शन मिलेगी। Would you want it in a populated area? Chernobyl चाहते हो कि वहाँ पे प्रोटेक्शन रखना है, अब डिफेंस प्रोजेक्ट्स है, नेशनल, तो वहाँ पे कुछ करना पड़ेगा, तो गवर्नमेंट ने अलाउ किया है वहाँ पे। ठीक, नेक्स्ट जोन 2, जोन टू हो गया वो वाला एरिया, अगर ये शोर्स है यानी यहाँ तक पानी जा रहा है, उसके बाद जो उसके बाद वाला एरिया है, ये वाला एरिया, इसे कहते हैं जोन टू। इसमें परमिशन है बनाने की, लेकिन जमीन वाली साइड, पानी वाली साइड आप कुछ नहीं बना सकते हो, ठीक। जो हम कहते हैं ना शोर्स, किनारा, ठीक, सेकंड जोन है, और उसमें अलाउड है कि आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हो, लेकिन जमीन वाली साइड, पानी वाली साइड कुछ नहीं। That is the second zone, ठीक। थर्ड, जो इन दोनों एरियाज में नहीं आता है, जो टोटली अनडिस्टर्ब्ड है, ठीक, वहां कुछ नहीं है, वहां पे कोई कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते हो। अगर वहां पे कोई चीज है तो रिपेयर कर सकते हो। No construction is allowed, only repair is allowed there, ठीक। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज वो मैच द फॉलोइंग में पूछ लेते हैं। सी आर जेड वन में क्या है, टू में, थ्री में, फोर में, एंड वो एरियाज दे देते हैं और कहते हैं इनको मैच करो, ठीक। एंड द लास्ट जोन फोर, यहाँ पे खाली फिशिंग कर सकते हो और कुछ नहीं कर सकते हो, यानी पानी वाला एरिया, खाली फिशिंग कर सकते हो वहां पे और कुछ नहीं कर सकते हो। These are the Costal Regulation Zone, ठीक। The zones that are near to the water to protect the biodiversity, उसमें अंदर हमारे पास जोन फर्स्ट है, the area that comes between high tide and low tide, कोई एक्टिविटी अलाउड नहीं है सिवाय गवर्नमेंट की कुछ एक्टिविटीज के, ठीक है। सेकंड जोन जो शोर के पास है उसमें आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हो, लेकिन जमीन वाली साइड, पानी वाली साइड कोई एक्टिविटी नहीं कर सकते हो, ठीक। थर्ड जोन, ठीक है, वहां पे तो इन दोनों एरियाज में नहीं है, वो अनडिस्टर्ब्ड एरिया है, ठीक है, वहां पे आप नई कंस्ट्रक्शन तो कर ही नहीं सकते हो, हाँ ज्यादा से ज्यादा रिपेयर वर्क कर सकते हो, ठीक। फोर्थ एरिया कोई एक्टिविटी नहीं, वो कमर्शियल फिशिंग के लिए अलाउड है, बस, nothing else. Got it. Central Pollution Control Board, इसका कोई काम, इसका काम है ये, इसलिए मैं लिखा रहा हूँ क्योंकि ये रिसेंटली पूछा गया था, तो ये है क्या, इसका क्या काम है। Central Pollution Control Board, anyone, नाम से क्या पता चल रहा है, ठीक। इसका सिंपल काम है कि पोल्यूशन को कम कंट्रोल करें, और इसमें दोनों water as well as air, इन दोनों पोल्यूशन से प्रोटेक्ट करें हमें। कैसे? ये नोटिफिकेशंस और रेगुलेशंस देखता है। जैसे ही मैंने कहा स्मोक एक्टिविटीज है, पीएम टेन है, कुछ है, ये एडवाइजरी जारी करता है इमीडिएटली, ठीक। और ये देखता है कि अगर कोई इंडस्ट्रीज इफ्लुएंट्स फ्लो कर रही है, कुछ कर रही है, तो उनको भी ये, हाँ, ये नोटिस, नोटिस भेजता है, ठीक। और उसके बाद ये एक्शन लेता है, ठीक। अब ये बॉडी क्या है, जस्ट राइट इट डाउन, इसमें और कुछ नहीं है, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड बस, ठीक। और इसके बाद हमारा एक टॉपिक है और इकोलॉजी खत्म हो जाएगा। कौन सा? ये इट्स एन इंडिपेंडेंट बॉडी, ठीक। अगर हमने भी इसको किसी के अंडर रखा फिर काम कहाँ करेगा ये, ठीक है। It is a statutory body.
It is a statutory body constituted in 1974 under the under the water prevention, water उसके बाद ब्रैकेट डालना, water bracket prevention and control of pollution bracket close act, Prevention and Control of Pollution Act 1974. It was also entrusted, it was also entrusted with power, with power, with power and functions, and functions under air, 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 फिर bracket, prevention and control of pollution bracket close act, Prevention and Control of Pollution bracket close Act 1984, 1981, sorry, Prevention and Control of Pollution Act 1981. It has two main, it has two main important functions. First, it promotes, it promotes cleanliness, cleanliness of streams, of streams, stream, S T R E M, streams and wells, and wells, कुआं, in different areas, Second, it improves, it improves the quality of air, quality of air and prevents, and prevents pollution of air from any source. Now जो कल हमें एक पॉइंट पढ़ना है, दैट्स कैंपा, ठीक। कैंपा ये मैंने रीड और रीड प्लस में ऑलरेडी बता चुका हूँ कैंपा क्या है, ठीक। CAMPA and tomorrow will start CurrentAffairs. अगर कल ही ख़त्म हुआ तो कल, नहीं तो उसमें से शायद संडे को आपको कुछ टाइम के लिए आना पड़े, ठीक है। That will complete your ecology. ये डिपेंड करता है गवर्नमेंट तक, हाँ आया होगा, ये अब डिस्क्रिशन ऑन द गवर्नमेंट है, दे कैन इंक्रीज और डिक्रीज, ये उन तक है, ठीक। लेकिन मिनिमम एक एरिया को डिक्लेयर करना है, ठीक।